Hello friends, welcome to my channel Grihalakshmi Kalpana. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत बहुत टेस्टी aloo ki puri की रेसिपी। इस रेसिपी में आपको पूड़ी का भी स्वाद आएगा और कचौड़ी का भी स्वाद आ जाएगा। और इन्हें आप सफ़र में जा रहे हैं तो 1-2 दिन के लिए स्टोर करके लेके जा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी। मैं आपको ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे आपकी पूड़ी एकदम फूली फूली बनके तैयार होंगी। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है, फटाफट से बनके तैयार हो जाती हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। और दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले मेरा आपसे निवेदन है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए, फूली फूली करारी aloo ki puri बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 1 कप गेहूं का आटा और 1 कप लेंगे बेसन। आप चाहो तो 2 कप गेहूं का आटा भी ले सकते हो। मैंने यहाँ बेसन इसीलिए लिया है कि इससे टेस्ट अच्छा आता है। और यहाँ डाला है मैंने आधा छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आप चाहो तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। 1/4 छोटा चम्मच डाला है मैंने हल्दी पाउडर, अच्छा कलर लाने के लिए। और यहाँ डाला है आधा छोटा चम्मच अजवाइन, इसको हाथों से क्रश करके डालना है क्योंकि इससे अच्छी खुशबू आती है। और स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि आटा, बेसन, मसाले सब आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। यहाँ सबको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब इसमें बॉयल आलू को ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। आलू ठंडा होने के बाद ही ग्रेट करें। मैंने यहाँ 2 आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के, तो आलूओं को आटे के ऊपर अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहो तो किसी अलग बर्तन में भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। आलू को यहाँ पे ग्रेट करके ही लें क्योंकि उसमें गुठली नहीं रहेंगी तो पूड़ी हमारी अच्छे से फूलेंगी। अगर ऐसे ही हाथ से मसल के डाल देंगे तो उसमें गुठलियाँ रह जाएंगी, उसकी वजह से हमारी पूड़ी फूलेंगी नहीं। तो ये लीजिए, मैंने आलूओं को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इन सबको अच्छे से आटे के साथ मिक्स कर देंगे। आलू के साथ ही हम आटा लगाएंगे, हम पानी नहीं डालेंगे यहाँ पर। अगर आप सफ़र में ये पूड़ी ले जाना चाहते हैं तो पानी नहीं डालें, आलू के साथ ही डो लगाएं। और अगर आप ऐसे ही घर में बनाकर खाना चाहते हैं तो ज़रूरत पड़ने पर पानी के साथ भी डो लगा सकते हैं। पहले कोशिश यही करें, आलू के साथ अपने आटे को अच्छे से मिलाएं, जितना हो सके आलू के साथ ही उसका डो प्रिपेयर करें। उसके बाद अगर ज़रूरत लगे तो हल्के हल्के पानी के छींटे देकर डो तैयार करें। यहाँ आटे को अच्छे से मसल मसल कर एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। जैसे पूड़ी का आटा लगाते हैं वैसे ही हमें आटा तैयार करना है। अब यहाँ मैंने डाला है 1 बड़ा चम्मच तेल, उसके साथ अपने डो को अच्छे से मसल मसल के एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, हमने अपने आटे को एकदम परफेक्ट तैयार कर लिया है।
तो चलिए अब पूड़ियों की लोइयाँ बना के तैयार कर लेते हैं। अब जैसे पूड़ी बनाते हैं उस हिसाब से इसमें से लोइयाँ तोड़ेंगे और हथेली पर रख के गोल कर लेंगे। इसी तरह हम सारी लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। जितनी साइज़ की पूड़ियाँ आपको चाहिए उसी हिसाब से लोइयाँ इसमें से तोड़ लेंगे। यहाँ मैंने सारी लोइयाँ तोड़ ली हैं। अब इन्हें गोल पेड़े बना लेते हैं। यहाँ देखिए मैंने सारी लोइयों को गोल बना लिया है। अब चलते हैं इनको बेल लेते हैं। अब चकले पे लगाएंगे पहले तेल और थोड़ा बेलन पे भी लगा लेंगे, जिससे हमारी पूड़ियाँ बेलते समय चिपके नहीं। अब रखेंगे एक लोई, उसको हल्का सा प्रेस करेंगे। अब बेलन की सहायता से इसे गोल बेल लेंगे। यह पूड़ी थोड़ी सी मोटी बेली जाती है, नॉर्मल पूड़ी से थोड़ी सी मोटी होती है। देखिए इस तरीके से इतनी थिक होनी चाहिए। इसी तरह से हम दूसरी पूड़ी भी बेल के तैयार कर लेंगे। ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए हमने दूसरी पूड़ी भी बना के तैयार कर ली है। यहाँ हमने ऑयल को पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम अपनी पूड़ी। पूड़ी डालने से पहले ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए, उसके बाद हम गैस फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इस तरीके से जैसे पूड़ी हमारी ऊपर आ जाती है, हल्का कलछी से दबाएंगे तो पूड़ी हमारी बड़ी आसानी से फूल जाएगी। तो इसी तरीके से हम दूसरी पूड़ी भी डाल देंगे। तो यहाँ देखिए हमारी पूड़ी कितने अच्छे से फूल के सिक के तैयार हुई है। इसी तरीके से हम सारी पूड़ियाँ सेक के तैयार कर लेंगे। आप भी मेरी इस रेसिपी से पूड़ी बनाएंगे तो आपकी पूड़ी भी ऐसी फूली करारी बनके तैयार होंगी। बस छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है। आलू को ग्रेट करके लेना है और डो को पहले आलू के साथ ही प्रिपेयर करना है। पानी के छींटे अगर ज़रूरत पड़े तो डाल लें, वरना आलू के साथ ही डो प्रिपेयर हो जाएगा। मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है, आलू के साथ ही अपने डो को तैयार किया है। तो इस तरीके से आप पूड़ी बनाएंगे तो आपकी पूड़ी भी एकदम करारी फूली फूली बनके तैयार होंगी। ये देखिए मैंने सारी पूड़ियाँ बना के तैयार कर ली हैं। इन पूड़ियों को आप ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में कभी भी खा सकते हैं। चाय के साथ भी खा सकते हैं। अचार, दही, रायता, इसके साथ किसी भी सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है। आप चाहो तो आलू टमाटर की सब्ज़ी बना सकते हैं, आपकी इच्छा है, वरना ये ऐसे ही खा सकते हैं। मैंने इन पूड़ियों को सर्व किया है अचार और दही के साथ। यकीन मानिए इतनी टेस्टी पूड़ी बनती हैं और पूड़ी के साथ साथ इनमें कचौड़ियों का भी स्वाद आएगा आपको। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you for watching. Take care. Bye bye.